हाय फ्रेंड्स, आज को वर्कशॉप में हम दो ड्रिल बिट को compare करेंगे कि कौन सा ड्रिल बिट पिलर में अच्छा से होल करता है। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें इसी दोनों ड्रिल बिट को compare करके एक ईंट में होल किया था, जो वीडियो आप साइड में देख रहे हो। तो एक भाई ने मुझे कमेंट किया कि इस दोनों ड्रिल बिट से आप पिलर में होल करके दिखाओ और उस पर एक वीडियो बनाओ। तो उसी भाई के कहने पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और जैसा कि आप देख रहे हो मेरे सामने में एक घर है और ये इसका पिलर है। मैं मोबाइल को रोटेट करके दिखा देता हूँ। ये पिलर है पूरा ऊपर से नीचे तक, और इसी में मैं आपको दो ड्रिल बिट के द्वारा होल करके compare करके दिखाऊंगा। ये मेरा बॉस का drilling machine है और यहाँ पे दो ड्रिल बिट है, यहाँ पे नीचे में रखा हुआ है। और मेरा ड्रिल बिट में हम टू ट्वेंटी वोल्ट का सप्लाई दे चुके हैं। अब हम अपने मोबाइल को सेटअप कर लेते हैं, ट्राइपॉड में लगा देंगे और अपने मोबाइल को हम फिक्स कर लेंगे यहाँ पे। ये मेरा ट्राइपॉड है, इसी में हम अपने मोबाइल को फिक्स कर देंगे यहाँ पे। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसमें होल करके। तो हम जल्दी से अपने मोबाइल को ट्राइपॉड में सेटअप कर लेते हैं। उसके बाद मैं आपको इसमें compare करके दिखाऊंगा दो ड्रिल बिट को। सबसे पहले जो आप ये ड्रिल बिट देख रहे हो ये टपारिया कंपनी का है और ये बारह एम एम का है। इसका जो होल होगा ये बारह एम एम होल करेगा और इसका जो हाइट है लगभग एक फीट है, एक फीट से थोड़ा कम है, दस या ग्यारह इंच है। और ये इसका जो माउथ देख रहे हो आप आगे में, इसे मैं इसे बहुत दिन से यूज कर रहा हूँ, इसीलिए इसका जो माउथ है सबसे टिप पॉइंट है वो थोड़ा सा टूट चुका है, जैसा कि आप देख रहे हो। तो चलिए इसे हम drilling machine में सेट करते हैं। उसके बाद मैं आपको जल्दी से इसमें होल करके दिखाता हूँ ये कितना आसानी से और कितना जल्दी से ये इस पिलर में भी होल कर देता है। और मैं इसे लगभग एक डेढ़ साल था एक डेढ़ साल से यूज कर रहा हूँ। जब जब मुझे यूज होता है तब मैं इसी से होल करता हूँ। मैं इस टपारिया कंपनी का ड्रिल बिट को बहुत दिन से यूज कर रहा हूँ, लगभग एक डेढ़ साल से यूज कर रहा हूँ। और ये बहुत ही अच्छा से पिलर में भी होल कर देता है, कोई दिक्कत नहीं है। किसी भी चीज़ में आप अच्छे से होल करोगे, यानी कि जल्दी से होल करना चाहते हो पिलर में भी, आपको drilling machine के साथ साथ ड्रिल बिट भी अच्छा होना चाहिए। दोनों में से कोई भी एक चीज़ गड़बड़ होगा तो आप जल्दी से होल नहीं कर पाओगे, होल करने में बहुत ही दिक्कत होगा। यदि drilling machine अच्छा है तो ड्रिल बिट भी अच्छा होना चाहिए। यदि ड्रिल बिट अच्छा नहीं है, बढ़िया कंपनी का नहीं है, तो उसका माउथ जो है तुरंत टूट जाएगा, तुरंत उसका जो माउथ है तुरंत टूट जाएगा और आप होल नहीं कर पाओगे। और यदि आपका ड्रिल बिट अच्छा है और drilling machine अच्छा नहीं है तो उससे भी आप अच्छा से होल नहीं कर पाओगे। और जब आप किसी भी चीज़ में होल करो तो बार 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 कुछ देर के बाद उसका जो ड्रिलिंग ड्रिल बिट है उसे बाहर निकालो, क्योंकि उसमें जो धूल धूल निकलता है इसे आप बाहर कर दो। यदि उसे आप बाहर कर दोगे तो उसका जो फ्रिक्शन है तो वो कम हो जाएगा और वो और भी ज़्यादा स्पीड में रोटेट करेगा। इसलिए थोड़ा थोड़ा देर पे उस, उसके अंदर जितना भी कचरा है तो उसे बाहर निकाल दो, कुछ इस तरीक़ा से, जैसा कि मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। थोड़ा थोड़ा देर पे इसे ड्रिल होने के बाद इसे हम बाहर निकालते हैं ड्रिल बिट को। जब हम ड्रिल बिट को बाहर निकालते हैं तो उसका साथ साथ जो उसका धूल है वो भी बाहर निकल जाता है। देखो मैं अभी निकाल रहा हूँ, इसके साथ जो ड्रिल बिट है वो भी, इसके साथ जो धूल है वो बाहर निकल जाएगा ड्रिल बिट के साथ साथ। और आप इसी तरीक़ा से आसानी से बहुत ही अच्छे से बहुत ही जल्दी किसी भी किसी भी पिलर में भी अच्छे से होल कर पाओगे। आपको होल करते समय एक दो बात का और ध्यान रखना है, जब भी आप पिलर में होल करो, पिलर में या फिर दीवार में होल करो, तो drilling machine को हैमर मोड पे डाल के इसे यूज करो। यदि आप नॉर्मल मोड पे डाल के इसे होल करोगे तो होल करने में बहुत ही ज़्यादा समय लगेगा लग जाएगा और ज़्यादा मजबूत पिलर रहेगा या फिर दीवार रहेगा तो आप होल भी नहीं कर पाओगे। इसीलिए जब भी आप drilling machine का यूज करो तो हैमर मोड में डाल के यूज करो दीवार पर।
जैसा कि आप देख रहे हो ये pillar में लगभग पाँच से छः इंच अंदर होल हो चुका है। अभी मैं आपको इसके नज़दीक ले, ले जाकर दिखाता हूँ ये कितना ज़्यादा होल हो चुका है। drilling machine को इसमें हम लगा देते हैं कुछ इस तरीक़ा से, यहाँ पे इसके अंदर डाल देंगे। उसके बाद मैं आपको मोबाइल को इसके नज़दीक ले जाकर दिखाता हूँ ये कितना होल कर चुका है। लगभग पाँच से छः इंच ये आसानी से होल कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है। हम अपने मोबाइल को यहाँ पर इसके नज़दीक सेट कर दिए हैं। अब हम इस drilling machine को बाहर निकालते हैं। उसके बाद आप देख लेना लगभग पाँच से छः इंच ये होल कर दिया है इतना ही देर में। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ ये कितना अंदर यहाँ पे होल कर चुका है। यहाँ पे इतना दूर होल होल कर दिया है, लगभग ये पाँच पाँच इंच के आसपास तो है ही, पाँच इंच ये आसानी से होल कर दिया है जैसा कि आप देख रहे हो। और ये बहुत ही जल्दी और आसानी से आसान से होल कर देता है। चलिए अब हम इसका जो ड्रिल बिट है उसे हम चेंज करते हैं। अब हम यहाँ पर दूसरा ड्रिल बिट लगाएंगे, उससे मैं आपको इस होल करके दिखाऊंगा कि वो कितना जल्दी इसमें होल कर पाता है। अब जो मैं आपको दूसरा ड्रिल बिट लगाऊंगा, लेकिन उस ड्रिल बिट को लगाने से पहले मैं आपको इसका होल दिखा देता हूँ ये कितना बड़ा होल है। इसका जो होल का जो डायमीटर है वो बारह एम एम का ड्रिल बिट था, तो बारह एम एम का ये होल किया है। अब हम दूसरा ड्रिल बिट को लगा के दिखाता हूँ। ये जो दूसरा ड्रिल बिट है वो सिस्को कंपनी का है और ये दस एम एम का है। यहाँ पर जो होल करेगा वो दस एम एम डायमीटर का होल करेगा और इसका जो लंबा है वो सेवन इंच है। तो चलिए इसे इससे मैं आपको होल करके दिखाता हूँ। इसका जो होल करने का स्पीड है और भी ज़्यादा है। ये दस दस एम एम का है, उससे दो एम एम कम है, लेकिन इसका जो स्पीड है आपको देखना बहुत ही ज़्यादा स्पीड में ये होल करता है। इस ड्रिल बिट को भी मैं लगभग छः महीना से यूज कर रहा हूँ। ये थोड़ा सा नया है और इससे मैं कम यूज किया हूँ, लेकिन इसका जो स्पीड होल करने का स्पीड है वो बहुत ही ज़्यादा है। ये सिस्को कंपनी का है, ये आप ध्यान रखना। और आप जब भी यूज करना तो आप सिस्को कंपनी का यूज करना, क्योंकि मैं सिस्को कंपनी का ही प्रीफर करूँगा। मैं दोनों ड्रिल बिट को यूज किया हूँ, लेकिन सिस्को कंपनी का जो होल करने का स्पीड है वो बहुत ही ज़्यादा है, ये तुरंत होल कर देता है। इससे पहले जो मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने इसी दोनों ड्रिल बिट को compare किया था और ईंट में छेद किया था, उसमें आप जाके देखना, उसमें और ज़्यादा साफ साफ देखेगा कि ये सिस्को कंपनी का जो ड्रिल बिट है वो कितना ज़्यादा स्पीड में होल करता है। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हो। चलिए इसे भी मैं आपको यहाँ पे आके नज़दीक आके दिखा देता हूँ। ये आसानी से इसमें होल कर दिया है। और इसका होल करने का स्पीड जो है सिस्को कंपनी का जो ड्रिल बिट है इसका होल करने का स्पीड बहुत ही ज़्यादा है। इसीलिए मैं दोनों ड्रिल बिट से दोनों जब मैं दोनों ड्रिल बिट को compare करता हूँ तो मैं सिस्को कंपनी का ही प्रीफर करता हूँ कि आप जब भी लो तो यदि आपके पास ऑप्शन रहे कि तपारिया या फिर ड्रिल या फिर सिस्को, तो आप सिस्को कंपनी का ही लेना। तो चलिए अब मैं इसका भी होल दिखा देता हूँ। इसका जो होल है उसका जो डायमीटर है वो दस एम एम का है या फिर नहीं है, और ये कितना बड़ा होल है। मैं अपने मोबाइल को इसके नज़दीक लेकर चलता हूँ और उसके बाद मैं इसका होल दिखाता हूँ। ये ऊपर का जो होल है वो बारह एम एम का ड्रिल बिट से किया गया है और नीचे का जो होल है वो दस एम एम का ड्रिल बिट से किया गया है। आप देख सकते हो छोटा नीचे वाला जो होल है वो थोड़ा सा छोटा है, उसका जो डायमीटर है वो थोड़ा सा कम है।